Hello students, acid base and salt के चैप्टर को कंटिन्यू करते हुए आज हम लेक्चर फोर डिस्कस करने जा रहे हैं। इससे पहले हम तीन लेक्चर कर चुके हैं। जिन बच्चों ने पहले वाले लेक्चर नहीं देखे हैं वो लेक्चर एक बार ज़रूर देख लें, तभी आपको ये लेक्चर समझ में आएगा। तो आज का लेक्चर नंबर फोर हम स्टार्ट करते हैं और आज पढ़ते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ बेस। जैसे बच्चों हमने एसिड का क्लासिफिकेशन किया था कि एसिड दो प्रकार के होते हैं, एक स्ट्रॉन्ग एसिड होता है और एक आपका वीक एसिड होता है। ऐसे एसिड जो वाटर में कम्प्लीटली डिजोल्व हो जाए और कम्प्लीटली आयनाइज हो जाए और क्या दे आपको एच पॉजिटिव आयन दे, उनको हम क्या बोलते थे, स्ट्रॉन्ग एसिड। और जो पार्शली डिजोल्व होते थे, जो कम्प्लीटली डिजोल्व ना होकर पार्शली डिजोल्व होते थे, उनको हम क्या बोलते थे, वीक एसिड। तो जहाँ पे एच पॉजिटिव था वहाँ बेस के लिए क्या आ जाएगा बच्चों, बेस के लिए आ जाएगा पास ओ एच नेगेटिव। बाकी सारी डेफिनेशन क्या रहेगी, सेम रहेगी। तो strong base, the bases which completely ionize to give O H negative ion are called strong base. तो आप ऐसे भी लिख सकते हो, the base which are completely ionized in water and give O H negative ion are known as strong base. And जहाँ कंप्लीटली है वहाँ पे सिर्फ आप एक वर्ड यूज कर सकते हो, कौन सा बच्चों, पार्शली का, तो भी आपकी डेफिनेशन सही होगी। तो weak base, the base which is partially ionized in water and give O H negative ion are known as weak base. Strong base आपके दो हैं, नाम लिख लीजिए इनका। एन का नाम है सोडियम हाइड्रोक्साइड और के ओ एच का नाम क्या है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। इसमें हम क्या करेंगे, सिंपल एरो से इंडिकेट करेंगे, एक एरो लगा देंगे इस तरफ, ठीक। इनको अलग अलग कर देंगे तो क्या बन जाएगा बच्चों, N A positive O H negative. K O H से क्या बन जाएगा, के पॉजिटिव ओ एच नेगेटिव। एन का क्या नाम है, सोडियम हाइड्रोक्साइड। के ओ एच का क्या नाम है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। और वीक बेस की बात करें तो इसमें हाफ एरो इधर दिखाना है और हाफ एरो इधर दिखाना है, क्योंकि कुछ अमाउंट किसकी रहेगी बच्चों, जो आपका रिएक्टेंट है उसकी भी रहेगी ना, क्योंकि पूरा नहीं टूटेगा। जबकि एन ओ एच और के ओ एच तो पूरा टूट चुका है, तो एन ओ एच तो बचा ही नहीं ना, इसलिए हमने क्या किया, एक सिंपल एरो ही दिखाया। जबकि वीक एसिड और वीक बेस में हमें हाफ एरो दिखाना है, ठीक है बच्चों। तो एन एच फोर एच का क्या नाम है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड। अपने नोटबुक में नोट कर लीजिए, एन एच फोर ओ एच का क्या नाम रहेगा, अमोनियम हाइड्रोक्साइड। और सी ओ एच टू एच का क्या नाम रहेगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। इनको अगर हम अलग अलग करेंगे तो ओ एच अलग कर दो, तो एन एच फोर पे कितना चार्ज आता है, positive plus O H negative. Calcium पे कितना चार्ज होता है, टू पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव। बैलेंस करोगे तो ओ एच के आगे कितना लगा दोगे बच्चों, टू, ठीक है, कर लोगे इस तरह से।
इसके बाद हम बात करते हैं बेस एंड अल्कली। लगभग बच्चे क्या मानते हैं, अल्कली को बेस में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं मानते, बट डिफरेंस होता है बच्चों, ठीक है। The base which are soluble in water to give OH negative ion in solution are called alkali. तो आप कहोगे कि ऐसे भी बेस हैं जो वाटर के अंदर सोल्यूबल नहीं है, तो ज़रूर बच्चों ऐसे भी हमारे पास बेसिस हैं जो वाटर के अंदर सोल्यूबल हैं नहीं मिलेंगे। तो अगर हम बात करें ऐसे बेस की, ठीक है, जो सोल्यूबल है वाटर के अंदर और क्या देते हैं, OH नेगेटिव आयन देते हैं, वो क्या कहलाते हैं, अल्कली। अभी जो मैंने एग्जाम्पल दिया, जो चार एग्जाम्पल लिखे थे वो सारे अल्कली थे बच्चों। जैसे N H sodium hydroxide, N H four O H ammonium hydroxide, C O H twice calcium hydroxide are called alkali. अब बेस तो वो भी होते हैं ना बच्चों जो OH नेगेटिव आयन नहीं देते, ठीक है ना। जैसे यहाँ पे देखिए हमने पढ़ा था ना पिछले वाले लेक्चर में कि मेटालिक ऑक्साइड क्या होते हैं, बेस होते हैं। मेटालिक ऑक्साइड क्या होते हैं बच्चों, बेस होते हैं, क्योंकि ये जो मेटालिक ऑक्साइड हैं, है ना, वो क्या होते हैं, बेस होते हैं। ये एसिड के साथ रिएक्शन करके क्या देते हैं, साल्ट एंड वाटर देते हैं बच्चों। जैसे मैंने लिखा एन ए टू ओ और ये इसकी रिएक्शन कराई किसके साथ, एसिड के साथ, तो क्या बन गया था आपके पास है, N A C L plus है एच टू ओ। बट हमने neutralization reaction में पढ़ा था बच्चों कि neutralization reaction वो होती है जो एसिड और बेस आपस में रिएक्शन करके साल्ट और वाटर देते हैं। ये एच सी एल हमें पता है बच्चों की एसिड है और इन्होंने एन ए टू ओ के साथ रिएक्शन करके साल्ट और वाटर बनाया है, तो एन ए टू ओ कैसा है बच्चों, फिर बेस है। कैसा है बच्चों, बेस है। इसलिए हमने ये पिछले लेक्चर में पॉइंट नोट किया था कि जो मेटालिक ऑक्साइड होते हैं वो सारे के सारे कैसे होते हैं बच्चों, बेसिस होते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, वही बेस जो वाटर के अंदर सोल्यूबल होते हैं और OH नेगेटिव आयन देते हैं वो अल्कली कहलाते हैं, ठीक है। बाकी बेसिस तो हो सकते हैं बट अल्कली हो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। बट जितने भी अल्कली हैं वो बेस होंगे, सभी बेस अल्कली नहीं होंगे। तो लिखो सभी अल्कली क्या होते हैं, बेसिस होते हैं, but not all bases are alkali. A base is commonly thrown out of a substance that can accept H positive ion. अब एक आपको डेफिनेशन वो बता देता हूँ, हमने तो आर एन एस कंसेप्ट पढ़ा है ना, अलग अलग डेफिनेशन आती है एसिड की और बेस की। जब प्लस वन में पढ़ोगे ना, जो बच्चे Science रखेंगे वो डिटेल में सीखेंगे कि क्या क्या एसिड और बेस की डेफिनेशन होती है। फिर मैं आपको एक डेफिनेशन और बता देता हूँ, बाई चांस सीबीएसई पूछ भी लेता है। ब्रोंस्टेड लोरी थ्योरी ये क्या कहती है, देखो ये मैंने हिंट लिखा है, आप डेफिनेशन पूरी लिखेंगे। एसिड, एसिड कौन से सब्सटेंस होते हैं जो एच पॉजिटिव क्या करते हैं, डोनेट कर दे। बेस के कौन से सब्सटेंस होते हैं जो आपके पास क्या कर दे, एक्सेप्ट कर दे एच पॉजिटिव आयन को। तो अकॉर्डिंग टू आर्हेनियस तो हमने ये पढ़ा कि एसिड वो सब्सटेंस होते हैं जो वाटर में डिजोल्व होकर एच पॉजिटिव आयन देते हैं, और बेस वो सब्सटेंस होते हैं जो वाटर में डिजोल्व होकर ओ एच नेगेटिव आयन देते हैं बच्चों, ठीक है। बट ब्रोंस्टेड क्या कहता है, ब्रोंस्टेड कहता है कि एसिड की आगे डेफिनेशन है, क्या लिखो बच्चों, acids are those substances which can donate H positive ion. जो एच पॉजिटिव आयन डोनेट कर सकता है वो कैसा है बच्चों, एसिड है। और बेस की डेफिनेशन क्या लिखोगे, the substance which can accept the H positive ion, जो एच पॉजिटिव आयन को क्या कर सकता है, एक्सेप्ट कर सकता है, उनको हम क्या बोलेंगे बच्चों, बेस बोलेंगे, ठीक है। आपको ये बताना है बच्चों, एक क्वेश्चन मैं आपको करवा दूंगा, ये होमवर्क रहेगा जो मुझे आपको, आपको करके मेरे व्हाट्सएप नंबर पे आपको सेंड करना है। एन ए टू और के टू ओ अल्कली है या नहीं है, बेस तो है, बेस क्यों है बच्चों, अभी चेक करिए ना रिएक्शन करके एसिड के साथ, फिर हमने साल्ट और वाटर बनाया, फिर हम बार बार चेक कर नहीं करेंगे, हमें पता चल गया है कि जितने भी मेटालिक ऑक्साइड होते हैं वो बेसिक इन नेचर होते हैं, और नॉन मेटालिक ऑक्साइड पिछले लेक्चर में बताया वो कैसे होते हैं बच्चों, एसिडिक इन नेचर होते हैं। अब आपको ये करना है कि जो एन ए टू और के टू ओ है ये अल्कली है कि नहीं है, बेसिक तो है, अल्कली है या नहीं, ये आपका होमवर्क रहेगा बच्चों, ठीक है। और विद रिएक्शन आपको बताना पड़ेगा, जैसे मैं आपको एक एक क्वेश्चन करके दिखाता हूँ। देखिए सी ओ is alkali और बेस और बोथ, आपको ये बताना है कि सी ओ अल्कली है या बेस है या दोनों है, ठीक है। तो मैंने क्या किया कि जो सी ओ है इसको वाटर में डिजोल्व करवा के देखा, क्योंकि अल्कली की डेफिनेशन क्या है बच्चों कि जो वाटर में डिजोल्व हो जाए और ओ एच नेगेटिव आयन देगा तो वो क्या होगा आपके पास। तो इनको अलग अलग कर लेते हैं बच्चों, जैसे मैंने आपको तरीका बताया, कैल्शियम है two positive, oxygen two negative, H positive और ओ एच नेगेटिव। वाटर क्या देता है बच्चों, एच पॉजिटिव। ये भी मिलेगा आपस में तो ये भी तो ओ एच नेगेटिव बन गया ना बच्चों, ठीक है। अब ये ओ एच नेगेटिव, ये भी ओ एच नेगेटिव, इसको कितने ओ एच नेगेटिव चाहिए, इस पे चार्ज कितने हैं, दो, तो ये दोनों आपस में कंबाइन हो जाएंगे तो क्या बन जाएगा बच्चों, सी ए ओ एच ट्वाइस बन जाएगा, ठीक है। अब जो सी ओ एच ट्वाइस बन गया ना, ये जो सी ओ एच ट्वाइस है अभी बताया ना, ये क्या कर देगा, अलग अलग हो जाएगा सेकंड स्टेप में, क्या अलग हो जाएगा, कैल्शियम टू पॉजिटिव प्लस है टू ओ एच है नेगेटिव। ये पिछली वाली स्लाइड में रिएक्शन लिखी हुई है। इसका मतलब क्या है, ये, ये जो मेटालिक ऑक्साइड है कैल्शियम ऑक्साइड, ये बेस तो है ही है, और वाटर में डिजोल्व होकर क्या दे दिया इन्होंने, ओ एच नेगेटिव दे दिया, इसका मतलब ये अल्कली भी है। तो ये दोनों है बच्चों, C O is base and alkali, C O, C A O जो है यानी कैल्शियम ऑक्साइड है वो क्या है बच्चों, बेस एंड अल्कली दोनों है। तो आपको ये होमवर्क है कि आपको ये बताना है कि जो आपका N A two and K two है, sodium oxide and potassium oxide, ये अल्कली है, बेस है या फिर दोनों है, ठीक है बच्चों, ये आपका होमवर्क रहेगा।
बेसिसिटी ऑफ एसिड क्या होता है, इसको देख लीजिए बच्चों, क्या होता है basicity of acid. The number of replaceable hydrogen atom present in acid is called basicity. बात एसिड की कर रहे हैं, नाम बेस का आ रहा है। अब जब बात नाम हम बात करेंगे बेस की तो नाम आएगा एसिड का, उल्टा है यहाँ पे, ध्यान रखना बच्चों। The number of replaceable hydrogen atom, कितने हाइड्रोजन एटम हम एसिड के रिप्लेस करवा सकते हैं, that is known as basicity. जैसे H C L, H C L को अलग किया तो क्या बना आपका, एच पॉजिटिव और सी एल है नेगेटिव, तो एक हाइड्रोजन आप बदल सकते हो ना। जैसे बच्चों मैंने आपको एक एग्जांपल बताता हूँ, जैसे हमने neutralization reaction की थी N A O H plus H C L, तो क्या रिएक्शन बनाई बच्चों आपने, आपने बनाई थी N A C L plus H two. तो ये जो एक हाइड्रोजन है ना वो रिप्लेस हुआ सोडियम से, ठीक है। तो जिसमें एक हाइड्रोजन रिप्लेस होगा ना उसको बोलेंगे monoprotic acid, या फिर हम बोलेंगे मोनोबेसिक। क्या बोलेंगे बच्चों, दो नाम है, मोनोप्रोटिक या फिर हम क्या बोलेंगे मोनोबेसिक, जिसके अंदर एक एच पॉजिटिव आयन हो। यानी कहने का मतलब सीधा सीधा बता देता हूँ बच्चों, जितने एच पॉजिटिव आयन देगा, जितने एच पॉजिटिव आयन देगा वही उसकी बेसिसिटी होगी। एसिड के अंदर जितने एच पॉजिटिव आयन देगा वही उसकी क्या होगी बच्चों, बेसिसिटी होगी, ठीक है। जैसे एक एग्जांपल से और समझिए, अगर मैं ये लिख देता हूँ N A O H plus H two S O four, तो क्या बनेगा बच्चों, आपने बनाया होगा N A two S O four plus H two, तो कितने हाइड्रोजन रिप्लेस हो गए बच्चों, दो, तो इसकी बेसिसिटी कितनी है, दो। और अगर मैं इनको अलग अलग करके देखता तो भी मुझे एच पॉजिटिव आयन कितने दे रहा है, दो, तो इसकी बेसिसिटी होगी टू, और दो वाले को हम बोलेंगे डाई बेसिक है। क्या बोलेंगे बच्चों, डाई बेसिक है, या फिर क्या बोलेंगे डाई प्रोटिक, दो दो नाम है, ठीक है, डाई बेसिक या फिर डाई प्रोटिक। इसी प्रकार ट्राईप्रोटिक एसिड जिसके अंदर तीन एच पॉजिटिव आयन हो, या फिर इसको हम क्या बोलेंगे ट्राई बेसिक। अगर हम बात करें हैं अब ये ना एक एग्जांपल याद कर लेना बच्चों सीबीएसई वाले ट्राईपो ट्राईप्रोटिक एसिड का H three P O four, और इसका नाम लिख लेना फॉस्फोरिक एसिड। क्या नाम याद रखेंगे बच्चों, फॉस्फोरिक एसिड, फॉस्फोरिक एसिड कर लोगे बच्चों, इसमें तीन एच है। अब ना आप सीधे कई बच्चे क्या करेंगे, मैं आपसे पूछता हूँ कि in the case of acetic acid आपको होगी जी basicity is four. क्यों? क्योंकि बच्चों ने क्या सोचा, बच्चों ने सोचा एच सी एल के अंदर एक एच था, एच एन ओ थ्री के अंदर एक एच था, H two S, H two S O के अंदर, H two S O four के अंदर दो थे, H three P O four के अंदर तीन थे, यानी जितने हाइड्रोजन होते हैं ना उतनी बेसिसिटी होती है। नहीं बच्चों ऐसा नहीं होता।
आप ये गलत है। अगर हम जितने हाइड्रोजन काउंट करें ना तो C H three C double O H के अंदर कितने होते हैं, फोर हाइड्रोजन होते हैं। पर मैंने आपको बताया ना कितने एच पॉजिटिव आयन देता है, तो कितने एच पॉजिटिव आयन देगा बच्चों, इनको अलग करेंगे, पीछे वाली वीडियो में कर भी रखा है मैंने। C H three C double O negative plus H positive, तो इसके बेसिसिटी कितनी होगी बच्चों, वन। अब आपको ये बताना है इन केस ऑफ है फॉर्मिक एसिड, किसमें बताना है बच्चों, in case of formic acid, आपको फॉर्मिक एसिड के केस में बताना है। कौन से केस में बच्चों, ये भी आपका सेकंड क्वेश्चन है होमवर्क का, कि फॉर्मिक जो एसिड होता है, और फॉर्मिक एसिड का फॉर्मूला बता देता हूँ, वैसे तो याद कर लिया होगा, एच सी डबल ओ एच। इसकी बेसिसिटी जो है, इसकी बेसिसिटी है वो कितनी होगी बच्चों, ये आपको बतानी है, ठीक है, कर लोगे। अब हम पढ़ते हैं बेसिसिटी ऑफ एसिड। अब इसमें क्या पढ़ रहे थे हम, मोनोबेसिक, डाईबेसिक, tribasic या फिर मोनोप्रोटिक, डाईप्रोटिक, ट्राइप्रोटिक। इसमें क्या है, monobasic acid can only form one kind of salt, वो एक ही टाइप का साल्ट बना सकता है बच्चों। जैसे एच सी एल है तो और एन एच के साथ रिएक्शन करे तो एन ए सी एल बन गया, ठीक है। Dibasic acid can form two kind of salt, since it has two hydrogen, one is normal salt and other is hydrogen salt. जैसे बच्चों आपने क्या किया, H two C O three N H के साथ रिएक्शन करी, हो सकता है दोनों हाइड्रोजन आपने रिप्लेस करा दी तो क्या बन गए, N A two C O three plus H two बन गया। अब ये क्या देता है, दो हाइड्रोजन देता है ना, तो दोनों एक साथ थोड़ी देगा, पहले स्टेप में एक हाइड्रोजन देगा, दूसरे स्टेप में दूसरा हाइड्रोजन देगा। तो जो आपका एच टू सी ओ थ्री है ना, वो आपके पास एन एच के साथ रिएक्शन करेगा। अगर एक हाइड्रोजन हटा दूँ ना तो क्या बनेगा आपके पास है N A H C O three plus H two O बनेगा, है ना, क्योंकि एक हाइड्रोजन हटने का मतलब बच्चों क्या हुआ कि ये क्या देगा आपको एच पॉजिटिव और क्या देगा H C O three negative. दूसरे केस में क्या आपको एन ए पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव। अब पॉजिटिव नेगेटिव वाली को कंबाइन कर लेना बच्चों, आपकी रिएक्शन बन जाएगी। और मैं H two C O three को कैसे लिख सकता हूँ, मैं H two C O three को ऐसे जो लिख सकता हूँ ना, क्या देगा वो टू एच पॉजिटिव और सी ओ थ्री टू नेगेटिव, और फिर क्या लिख दूँ मैं एन ए पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव। ये पॉजिटिव नेगेटिव कंबाइन होता है ऊपर वाली रिएक्शन हो जाएगी। इसका दो साल्ट बन सकते हैं बच्चों, कितने टाइप के साल्ट बन सकते हैं, दो। जबकि जिसके अंदर एक ही हाइड्रोजन होगा ना, उसमें एक ही टाइप का क्या बनेगा, साल्ट बनेगा। अब एच टू एस ओ फोर देखो दो स्टेप में, पहले एक एच पॉजिटिव देगा फिर दूसरा एच पॉजिटिव, तो इस केस में तो क्या बनेगा आपके पास, एक साल्ट बन जाएगा। इस केस में भी क्या बन जाएगा आपका, एक और साल्ट बन जाएगा। तो जो dibasic acid है ना, वो आपके पास दो टाइप के क्या बनाते हैं बच्चों, साल्ट बनाते हैं। acidity of acid की बात करें तो कुछ नहीं करना। अभी अब मैंने क्या पढ़ा बच्चों, basicity of acid पढ़ा, और बेसिसिटी ऑफ एसिड में क्या देखते थे हम, एच पॉजिटिव, तो बेस में क्या देख लेंगे, ओ एच नेगेटिव, बस नाम बदल जाएगा। बेस के लिए हम एसिडिटी बोलेंगे, ठीक है, कितने ओ एच नेगेटिव आयन होंगे, ठीक है।
The number of replaceable hydroxyl group present in the base is called acidity. ये जो मैंने लिखा है ना दोबारा से काट के, वो मिसप्रिंट था इसलिए लिखा है, ठीक है। कितने OH नेगेटिव आयन है, ठीक है, जैसे मोनो एसिडिक जिसमें एक OH नेगेटिव आयन, डाई एसिडिक जिसमें दो OH नेगेटिव आयन, ट्राई एसिडिक जिसमें तीन OH नेगेटिव आयन। जैसे NaOH आपका मोनोबेसिक है बच्चों, Na positive plus OH negative. Calcium hydroxide दो देता है, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड कितने देता है बच्चों, तीन OH नेगेटिव आयन देता है। कितने OH नेगेटिव आयन देता है, तीन OH नेगेटिव आयन देता है, ठीक है। तो जितने OH नेगेटिव आयन देगा वो उसकी एसिडिटी होगी बेस की, और जो एसिड है वो कितने H positive ion देगा वो उसकी बेसिसिटी होगी। सिंपल सी लैंग्वेज में आपको बता दिया। अगर आपको बेसिसिटी चेक करनी है एसिड की तो number of H positive ion count कर लो, और acidity of base आपको चेक करनी हो तो number of OH negative ion check कर लो, बस सिंपल सा तो है। Strength of acid and base solution, strength of acid and base solution की बात करें तो उसमें आता है हमारे पास एक ph scale. क्या आता है बच्चों, pH scale. pH scale क्या होता है, एक नंबर होता है by which negative power of ten has to be raised in order to express the concentration of hydrogen ion in the solution. Simple से अगर लैंग्वेज में बोला जाए तो पीएच एक ऐसा स्केल होता है which is use to measure the concentration of hydrogen ion in the solution. क्या लिखोगे बच्चों, pH scale is scale which is used to measure the concentration of hydrogen ion in the solution. Mathematically इसको कैसे लिखते हैं बच्चों, जैसे पीएच ऑफ एसिड बोल दिया, इसको लिखेंगे माइनस लॉग है एच पॉजिटिव, याद रहे तो कर लेना, ठीक है। बाई चांस क्योंकि सीबीएसई थोड़ा सा टफ बनेगी ना तो आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछ सकती है। पीओएच बेस पूछे तो माइनस लॉग है OH, यानी लॉग तो लगाने लगाना है, माइनस लॉग तो लगाने लगाना है। उसके बाद अगर एच आ जाए तो एच पॉजिटिव लिख देंगे, OH आ जाए तो OH नेगेटिव आयन लिख देंगे, ठीक है। एच थ्री ओ पॉजिटिव आ जाए, जैसे मैं ये कहता हूँ ना, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं बच्चों, जब पीएच ऑफ एसिड है ना, पीएच ऑफ एसिड को ऐसे भी लिख सकते हैं minus log H three O positive. आपको ये बताना है बच्चों, ये भी होमवर्क है कि एच थ्री ओ पॉजिटिव का नाम क्या था बच्चों, मैंने पीछे वाले लेक्चर में नाम बता दिया है, इसका नाम क्या था। तो बच्चों ph scale क्या होता है, एक ऐसा scale which is use to measure the concentration of H positive in the solution, यानी इस स्केल से हम ये पता करेंगे कौन सा एसिड स्ट्रोंग है, कौन सा एसिड वीक है, कौन सा बेस स्ट्रोंग है, कौन सा बेस वीक है, कौन सा साल्ट है, और अगर साल्ट बना है तो वो साल्ट कैसा बना है। ठीक है बच्चों, आज के लिए इतना ही। लेक्चर नंबर फाइव में हम पीएच को फिर से डिटेल में पढ़ेंगे और पीएच हमारी डेली लाइफ में कैसे यूज हो रहा है उसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। Thank you बच्चों।